एक मुद्दा जो कि भारतीय जनता पार्टी वहां पर उठा रही है वो है कि Odisha में ऑफिसर वर्सेस पॉलिटिशियन को मुद्दा बना रही है। क्या आपको ऑफिसर से समस्या है?
मुझे कोई समस्या नहीं है। उड़िया जनता के अंदर ये समस्या है कि Odisha पर तमिलनाडु से आए हुए ऑफिसर कैसे शासन कर सकते हैं, एज अ अफसर नहीं, as a politician, as a मुख्यमंत्री।
जी।
और वहां पर जनता में उड़िया प्राइड का मुद्दा बना हुआ है। अब Odisha की जनता ने तय करना है, हम तो जनता की आवाज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं।
और Odisha में को लेकर आप कितने कॉन्फिडेंट हैं? विधानसभा इलेक्शन भी है, उधर लोकसभा इलेक्शन भी है, सीटों का नंबर?
देखिए, सत्रह से ज्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी की लोकसभा में आएगी और हम निश्चित रूप से वहां पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएंगे।
जी आ, मैं आ, Kashmir की बात करते देता हूं। Kashmir में भारतीय नरेंद्र मोदी की सरकार ने बहुत काम किया है और इस बार बम्पर voting भी हुई है। इसको आप किस ढंग से देखते हैं? क्या ये वर्ल्ड को अराउंड the globe भी एक बड़ा स्ट्रांग मैसेज है भारत की तरफ से?
निश्चित रूप से है। देखिए, जो लोग आजादी की बात करते थे, जो लोग अलग संविधान की मांग करते थे, वो लोग वो लोग आज भारतीय संविधान के तहत जो चुनाव हो रहा है उसका हिस्सा बने हैं और स्वागत योग्य है।
जी।
और घाटी की जनता ने भी बढ़ चढ़कर voting की है, सारे रिकॉर्ड टूटे हैं। पिछले कई सालों के तैंतीस सालों में सबसे ज्यादा voting अब हुई है। तो मैं मानता हूं ये बहुत अच्छी बात है, Kashmir के लिए भी अच्छी है, देश के लिए भी अच्छी
जी आ, बार बार आप एक मुद्दा उठाते हैं अपनी रैली में PoK का। PoK को आप कहते हैं ये भारत का हिस्सा है, क्या आप इसको पॉलिटिकल इशू बनाना चाहते हैं? 2024 के चुनाव का बना दिया है आपने,
है। अरे, पॉलिटिकल इश्यू नहीं है। आप क्या मानते हो PoK भारत का हिस्सा नहीं है?
भारत का ही है
वही ये भारत की संसद का प्रस्ताव है कि पाक ऑक्यूपाई Kashmir भारत का हिस्सा है। इसमें पॉलिटिकल क्या है? कुछ पॉलिटिकल नहीं है, ये हमारा देश का स्टैंड है। आप भी तो कह रहे हो,
ये PoK भारत का हिस्सा है क्योंकि,
तो वही तो मैं कह रहा हूं।
लेकिन चुनावी रैली में इसका जिक्र करना,
तो इसमें क्या है? सत्य चुनावी रैली में नहीं बोला जाता क्या? असत्य ही बोला जाता है।
कांग्रेस कहती है कि देखिए फिर पाकिस्तान की बात बीच में ले आते हैं।
ये पाकिस्तान की बात नहीं है, पाक ऑक्यूपाई Kashmir की बात है, Kashmir की बात है।
हरियाणा को लेकर आपकी रीडिंग क्या है? क्या आपको लगता है वहां पर कोई जाटों का बड़ा विषय है?
हरियाणा में हम हमारी पोजीशन है वो संभाल कर रखेंगे, इसमें मैं कोई बड़ा डिटोरिएशन नहीं देख रहा।
जी।